Hello friends तो आज हम लेकर आए हैं बहुत ही डिफरेंट और यूनिक नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम दो kacche aalu और दो छोटे चम्मच तेल से बनाकर तैयार करेंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी, चटपटा और मज़ेदार रेसिपी है, आपको बेहद पसंद आने वाला है। video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर हम दो मीडियम साइज़ के कच्चा आलू लिए हैं। आलू को छिलका निकाल कर इसको हम अच्छे से धुल लिए हैं और अब हम यहाँ पर ग्रेटर ले लिए हैं। तो इस आलू को हम मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे, पतले वाले ग्रेटर से नहीं ग्रेट करेंगे, क्योंकि आलू के जो लच्छे हैं वो हमें थोड़ा मोटे चाहिए। तो मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करने से आलू के लच्छे बहुत ही अच्छे निकलते हैं और यहाँ पर हमें इस नाश्ते के लिए आलू के जो लच्छे हैं मोटे ही चाहिए। तो ये देखिए इसको हम ग्रेट कर लिए हैं। तो अब हम इस आलू के लच्छे को दो से तीन पानी से अच्छे से धुल लेंगे ताकि इसका स्टार्च निकल जाएगा। तो ये लीजिए आलू को हम धुल कर ले आए हैं और अच्छे से धुल गया है और आप देख सकते हैं इसके लच्छे बहुत ही अच्छे निकले हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरह से आलू के लच्छे को मुट्ठी में लेंगे और इसको इस तरह से दबाते हुए इसका पानी निचोड़ लेंगे और इस तरह से पानी निचोड़ कर इसको हम एक प्लेट में रख लेंगे और इसी तरह से सभी आलू को पानी निचोड़ कर हम एक प्लेट में रख लिए हैं। तो अब हम इसको लेकर चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पर हम रख लिए हैं एक कढ़ाई और इसमें हम डाल लेंगे एक कप पानी। गैस के फ्लेम यहाँ पर हम मीडियम कर दिए हैं और अब इसमें हम डाल देंगे आलू के लच्छे, जो आलू अभी हम ग्रेट करके रखे थे, और साथ में ही डाल लेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डालिएगा और एक चम्मच इसमें डाल लेंगे ऑयल। और अब हम इसको एक बार अच्छे से चला लेंगे और अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर आलू में उबाल आने तक पकाएंगे। जैसे ही आलू में इस तरह से उबाल आने लगेगा तो इसमें हम डाल देंगे एक कप चावल के आटा। चावल के आटा आपको इजीली किसी भी मार्केट में मिल जाएगा। और अब हम चावल के आटा डालते ही गैस के फ्लेम बंद कर देंगे और गैस के फ्लेम बंद करके इसको हम अच्छे से चला लेंगे। तो इसको इतने अच्छे से चलाना है ताकि ये आलू के साथ चावल के आटा अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसे चलाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको ढक देंगे और ढक कर इसी तरह से पाँच मिनट के लिए इसको हम छोड़ देंगे ताकि ये पाँच मिनट में इसके भाप से यानी कि इसके स्टीम से और अच्छे से पक जाएगा। पाँच मिनट के बाद इसका हम ढक्कन हटा लेंगे और इसके बाद अब इसको हम उतार कर एक बाउल में या एक प्लेट में निकाल लेंगे और निकाल कर इसको हम हल्का ठंडा होने देंगे। इसे बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, इस तरह से हल्का ठंडा कर लेना है ताकि इसको हम हाथ से टच कर सके। तो ये हल्का ठंडा हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। हरा मिर्च आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
और अब हम इसमें डाल देंगे एक इंच अदरक ग्रेट किया हुआ। साथ में ही हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स यानी कि कूटा हुआ लाल मिर्च। और अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो इसको आप हटा सकते हैं या कम कर सकते हैं। और साथ में ही डाल लेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च पाउडर। और अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। और साथ में ही इसमें हम डाल लेंगे बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया पत्ता। और नमक इसमें हम पहले ही डाल लिए हैं तो नमक हम इसमें अब नहीं डालेंगे। और अब हम इन सबको हाथों से मिलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मसाला के जो फ्लेवर है डो के अंदर तक चला जाए। और ये चावल के आटा होने के कारण हाथों में चिपक रहा है तो हाथों में इस तरह से ऑयल लगाकर इसे मिलाते हुए डो फॉर्म में ले आएंगे। तो ये देखिए, इसको मिलाते हुए हम डो फॉर्म में ले आए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हाथों को अच्छे से धुल लेंगे और हाथों में ऑयल लगा लेंगे ताकि ये डो हाथों में चिपके नहीं। और इसमें से थोड़ा सा मिश्रण हम लेंगे और इसको हम हथेली पर रख कर घुमाते हुए इसको लड्डू के शेप दे देंगे। और इसके बाद अब इसको हम हथेली से दबाते हुए इस तरह से टिक्की के शेप दे देंगे। और अब हम इसको इस तरह से हथेली पर घुमाते हुए इसके किनारे को चिकना कर लेंगे। और ये देखिए, इस तरह से एक प्यारा सा टिक्की बनके तैयार हो गया है। और इसी तरह से बाकी सभी टिक्की को बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, सभी टिक्की को बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए इसको लेकर हम चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पर हम रख लिए हैं एक पैन और इसमें डाल लेंगे दो चम्मच तेल। ज़्यादा तेल हम नहीं डालेंगे, आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन इसे हम दो चम्मच तेल में ही बनाएंगे क्योंकि इसे हम सेलो फ्राई कर रहे हैं। तेल डालने के बाद पैन को एक बार घुमा लेना है ताकि तेल पूरे पैन में अच्छे से फैल जाए। और गैस के फ्लेम मीडियम कर देंगे। और अभी जो हम टिक्की बनाए हैं उसको एक एक करके सावधानी से पैन में डाल लेंगे। जितना एक बार में तेल में आ सकता है उतना डाल लेना है। और गैस के फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखेंगे। डालते ही इसे नहीं पलटेंगे। डालने के थोड़ी देर बाद इसको हम एक एक करके पलट लेंगे और पलट के दूसरे साइड भी पकने देंगे। और इसी तरह से अलटते पलटते हुए सभी साइड गोल्डन कलर आने तक यानी क्रिस्पी होने तक हम मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। और ये देखिए, इसमें बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है यानी क्रिस्पी हो गया है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं और इसी तरह से बाकी सभी को बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे video को लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नए video में। जय हिंद, जय भारत।